आज हम पढ़ते हैं टाइप्स ऑफ velocity. Velocity क्या होती है वैसे आपकी? Velocity क्या होती है? Velocity is defined as the change in displacement per unit time. वो क्या होती है आपकी velocity, ठीक है। इसके बाद देखो आपकी velocity की जो यूनिट होती है वो क्या होती है, जो डिस्प्लेसमेंट होती है उसकी यूनिट क्या होती है, मीटर, और जो टाइम होता है उसकी यूनिट क्या होती है, सेकंड। जो velocity की आपकी यूनिट क्या हो गई, मीटर पर सेकंड। इसके बाद आता है आपका टाइप्स ऑफ velocity. Velocity आपकी कितने टाइप की होती है, four types of velocity. Velocity आपकी फोर टाइप की होती है। एक होता है आपका यूनिफॉर्म velocity, एक होता है आपका नॉन यूनिफॉर्म velocity, एक होता है आपका एवरेज velocity, एक होता है आपका इंस्टेंटेनियस velocity, ठीक है। सबसे पहले करते हैं कि आपकी यूनिफॉर्म velocity. यूनिफॉर्म velocity क्या होती है, it is defined as the object covers equal displacement and equal interval of time. जैसे आपने किया था यूनिफॉर्म स्पीड में किया था, वो क्या था आपका, it is defined as the object covers equal distance and equal interval of time. वो इक्वल डिस्टेंस क्यों था, क्योंकि जो आपकी स्पीड होती है वो क्या होती है, डिस्टेंस पर यूनिट टाइम, और जो आपकी velocity होती है वो क्या होती है, डिस्प्लेसमेंट पर यूनिट टाइम। ये क्या हो गया आपका, it is defined as the object covers equal displacement and equal interval of time. Equal displacement हो आपकी किस में हो, इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम। अब आपने लेट कर लिया, लेट ए मैन ट्रेवल, एक मैन ट्रेवल करता है इस पॉइंट से इस पॉइंट तक की जो डिस्टेंस है वो आपकी क्या है, टू किलोमीटर। कितने आवर्स में ट्रैवल करता है, वन आवर्स में ट्रैवल करता है। लेट सेकंड मैन ट्रेवल्स, ये वाली जो, ये वाली जो स्पीड है इस पॉइंट से इस पॉइंट तक की, वो कितने डिस्प्लेसमेंट में जो तय करता है, वो कितने डिस्प्लेसमेंट में करता है, टू किलोमीटर में, कितने आवर्स में, वन आवर्स में। दोनों की क्या हो गई, इक्वल डिस्प्लेसमेंट हो गया आपका, और क्या हो गया, इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम। तो आपका यूनिफॉर्म velocity यही होता है आपका, it is defined as the object covers equal displacement in equal interval of time, ठीक है। उसके बाद आता है आपका non uniform velocity. Non uniform velocity क्या होता है, it is defined as the object covers equal displacement and unequal interval of time. या तो आपकी क्या हो, इक्वल डिस्प्लेसमेंट हो, या फिर आपका क्या हो, अनइक्वल इंटरवल ऑफ टाइम, या फिर एक ये वाली कंडीशन भी हो सकती है, unequal displacement and equal interval of time. जो आपकी नॉन यूनिफॉर्म velocity होती है उस, उसमें आपकी क्या होती है, दो कंडीशन होती है, या तो आपका इक्वल डिस्प्लेसमेंट हो जाए, इक्वल डिस्प्लेसमेंट हो जाए, या फिर आपका इक्वल अनइक्वल क्या हो जाए टाइम, या फिर अनइक्वल क्या हो जाए आपकी डिस्प्लेसमेंट और इक्वल इंटरवल ऑफ क्या हो जाए आपका टाइम। वो क्या होती है आपकी नॉन यूनिफॉर्म velocity. अब देखो, अब let a car travel, एक कार है वो ट्रैवल करती है इस पॉइंट से इस पॉइंट तक की डिस्टेंस क्या है आपकी 3.5 किलोमीटर क्या है उसकी डिस्प्लेसमेंट, और जो सेकंड कार जो ट्रैवल करती है वो इस पॉइंट से इस पॉइंट तक की जो आपकी डिस्प्लेसमेंट है वो क्या है 3.5 किलोमीटर। एक कार है वो ट्रैवल करती है 2 आवर्स में, एक कार है वो ट्रैवल करती है 3 आवर्स में। दोनों की क्या हो गई, इक्वल डिस्प्लेसमेंट हो गया, लेकिन क्या हो गया, अनइक्वल इंटरवल ऑफ टाइम। एक ये दूसरी कंडीशन होती है, देखो इस पॉइंट से इस पॉइंट तक की डिस्टेंस ले लिया आपने, डिस्प्लेसमेंट देखो। अब लेट ए मैन ट्रेवल, अब आप ले लेते हैं कि ये क्या है, एक मैन ट्रेवल करता है इस पॉइंट से इस पॉइंट तक की आपकी डिस्प्लेसमेंट 2 किलोमीटर है, ठीक है, और इस पॉइंट से इस पॉइंट तक की जो आपकी डिस्प्लेसमेंट है वो क्या है 2.5 किलोमीटर, ठीक है। तो इनकी क्या होगी, अनइक्वल क्या होगी इनकी डिस्प्लेसमेंट, और दोनों ही किस में ट्रैवल करते हैं, 1 आवर्स में क्या करते हैं, ट्रैवल करते हैं। तो दोनों की क्या हो गई इक्वल, तो अनइक्वल तो क्या हो गई आपकी, अनइक्वल हो गई आपकी displacement, equal interval of time. तो ये एग्जाम्पल किसका है, ये एग्जाम्पल है equal displacement in unequal interval of time. ये एग्जाम्पल किसका है आपका, आपकी अनइक्वल तो क्या है डिस्प्लेसमेंट, बट आपका इक्वल इंटरवल ऑफ क्या है टाइम। नॉन यूनिफॉर्म velocity में आपकी क्या होती है, दो कंडीशन होती है, या तो आपकी equal displacement and unequal interval of time, या फिर आपका unequal displacement and equal interval of time. दोनों में से एक चीज़ अनइक्वल जरूर होगी। इसके बाद आता है आपका <clears throat> जो एवरेज velocity है, वो थर्ड टाइप की velocity की टाइप देखो, average velocity it is defined as a ratio of total displacement to the total time. ये क्या होता है, it is defined as the ratio of total displacement to the total time. Ratio किसका होता है, total displacement to the total time, वो क्या होती है आपकी एवरेज, ठीक है। एवरेज velocity समझ आया, total displacement upon total time. इसके बाद आता है आपका इंस्टेंटेनियस velocity. इंस्टेंटेनियस velocity क्या होती है, the velocity of a moving body at an instant is called instantaneous velocity. कोई भी बॉडी है वो क्या कर रही है, the velocity of a moving body, velocity है उसकी मूविंग बॉडी की एट एन इंस्टेंट, किसी भी इंस्टेंट के ऊपर क्या कर रही है वो मूविंग कर रही है, वो क्या होती है आपकी इंस्टेंटेनियस velocity. उसमें क्या होता है, इंस्टेंटेनियस मतलब क्या होता है, स्मॉल चेंज होता है। अगर आपकी इंस्टेंटेनियस velocity है तो क्या होगा, स्मॉल चेंज इन velocity होगा। तो आपकी velocity क्या होती है, change in displacement upon time. तो स्मॉल चेंज के लिए आपने क्या यूज कर दिया, डेल्टा टी और डेल्टा एक्स। और इसमें क्या कर दोगे आप, limit delta T tends to zero पर पुट कर दोगे, क्योंकि इंस्टेंटेनियस जो आपके वर्ड लागे लग जाता है वो क्या होता है, स्मॉल चेंज होता है, ठीक है। और उसमें आपको क्या करनी होती है, limit delta T tends to zero put करनी होती है। समझ आए इंस्टेंटेनियस क्या होता है, the velocity of a moving object at an instant is called instantaneous velocity. Instant मतलब स्मॉल चेंज हो किसी भी चीज़ में, वो क्या होता है, इंस्टेंटेनियस velocity है तो किस में होगा, इंस्टेंटेनियस चेंज होगा किसमें, इसमें आप लिमिट क्या पुट कर दोगे, delta t tends to zero.